जीडी वाले की आंक छेवाच होनी चाहिए क्या एने वाले तो भी उतना चाहिए या कि फिजिकल पहला वार जो था वो इसमें मीस कर गए थे जिसमें रणिंग में निकला था इस बार आपने कितना घंटे में नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं सिख्छा समचार और जब आप लोग तयारी करते हैं सब को पहले सपना होता है बर्दी लेने का तो उसमें आप लोग पता है कि अगनीवीर जो नौम सुनते है थोड़ा सा लगता है कि दो मैं चार सार के लिए क्या जाओं तो उसमें हो फाइनली सेलेक्शन है कि इसका फीजिकल किस तरह का त्यारी किये थे और रेटन किस तरह का त्यारी किये थे मेडिकल मेडिकल को सबका सेम होता है यह जीडी हो ट्रेड में हो टेक्निकल हो कोई भी हो तो वादे करते हैं सबस्वागत है हमारे चैनल के भाई साथ मेरे नाम तुस्वाट चौदरी गाउं गड़ी सुरजमर डिस्टिक अलिगड़ और यहारो आगरा लगता है अगरा लगता है अच्छा सबसे बरी होता है कि एन्ने जो होता है वो थोलत सा उसके बारे में हलका से बता है और उनके तैयरी जो होती है आप कैसे किये थे नर्सिंग असिस सेंटर और होती है मिन होती है ओर इसमें जो सरवेश होता है यह पूरा का पूरा होता है यह भूंट होता है आप поб 1974 तक 2022 साल कर सकते हो उसमें जो की बहुत बढ़ी है इसमें बहुत साइट होती है जैसे कि अंदर से लख्ट होने बाद आप अपना रेडियो लॉजी सबस्क्राइब कर सकते ऐसे उससे पूरे प्रकोर यहां कोरे कर दो peł पहले कंई क्वे यूट्विटीप से त्यार ही थे पर रटड़ी से र्टवर से यूटुब और मेराथ्वान देगी थी इससे पूरे को पूरा पेपर ऐसा ही आया था तो पर्स ताइम तो मैंने कर लिया था जूर्ब्लम नहीं थे अच्छ थे मेरे फिटी कोशन से होते हैं इसमेरे सफे मेरे साहिते पिछले ल मैंने फिजिकल पे जाता ध्यान दिया अनिस ताइम मतलब है इसा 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 आता है अब वहां पर हाल्टिटूड था ऐसी सांस फूली अब मैं हो गया फेलो सुने अच्छा आगया फिर देखा चलो निराच हुए कोई बात नहीं फिर त्यारी की रणिंग इस वर रणिं इस बार बहुत बढ़िया गया इस बार भी पेपर पिछली बार से थोड़ा सा तफ आया था अच्छा और वेकेंसी भी कम थी अच्छा पर मेहनत करी तो होई गया सब उस्थानिया सच इसमें तो 44 संथिंग कोशन इस बार विसी हो गया और इसमेरा फाइनल लिस्ट में फि वेकेंसी फाइनलं में वेकंसी ए धूमें इसा बें साथ वेकेंसी यह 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 इस बड़ रवकेंसी आफेपोन आपको जैसे बताएक कि पेपर एक इस नदर बढ़िया कियो कि मैं अलम नहीं को की व्टएनल आखराई में कीया है क्योंकर ह executing कर कि है उबस होता है मारे 50 को। जिसमें 10 questions GK के होते हैं, 5 questions Maths के, 5 questions Physics के और हमारे 15 questions Bio, 15 questions Chemistry, Major part है Science और अपने GS, जिसने Science, Biochemistry अच्छे से पड़ी है, वो इसली कर लेगा, उसमें उसको कोई प्रॉब्लम ने भी अच्छा एक GS जो रहता है, उसमें current भी रहता है, हाँ, current के हमेशाद 10 में से 2 questions होते हैं, जो की normal chief minister पूश लेता है, या फिर defense minister के बारे में, कुछ ना कुछ, plane, aircraft carrier, कुछ पूश आते हैं, सब्सक्राइब कुछ आते हैं, सब्सक्राइब कुछ नहीं है, अच्छा, अच्छा, soldier NA, तो जब training period complete होता है, basic 3 महीने के बाद, तो फिर जब पढ़ाई होती है, advanced training, paramedical science, पढ़ाई होती है, फिर उसके बाद होती है, जब कसम period हो जाती है, एक साल बाद, तो इसमें होती हमारी class 3, class 3 में हमको पढ़ाय जाता है, practical पढ़ाय जाता है, military hospital में, officer के साथ, जो medical officers हो करते हैं, जैसे कोई lab मिलती है किशे को, radiology department हो गया, जितने ही एक military hospital में, एक संस्था में, nursing department से लेके, paramedical में होते हैं, इसमें हमको service करने परती है, service करने परती है, अपने physical पहला बार जो था, वो इसमें miss कर गये थे, जिसमें running निकला था, इस बार आपने कितना घंटे मे कुछ रहा हो ना, क्योंकि परने बदा इस student का थोड़ा physical अपको भी पता होगा, जैसे कि इसमें आयते हैं, जिसने indeed qualified कर रखाता है, इसमें अच्छे score थे, उब चाहे थे physical देने, और बहुत अच्छे questions थे उनके, बट वही रहता है, उनका physical नहीं हो पाता, फिसिकल होते है अपनी physical को लेके बहुत serious होना पड़ता है, अपना physical को भी देखके चलना है, जैसे कि, मैं तो सुबह चार बजे उठता था हूं, और अपना running करने जाता था, ग्राउंड में, सुबह शाम को slow running, सुबह speed work, अपना schedule लिग दम, कोई चुट्टी नहीं, एक दिन नहीं, एक द और फिजिकल ऐसे, आपना खेलो को दिक्कत नहीं, बड़े के टाइम के बाद अपने शाम को आपके पड़ो, और किसे जाद अपाल तू बहुत, उन क्या बोलता है, हम इतने बड़िया पेपर कराया, उतने बड़िया पेपराया, कुछ नहीं होता, अपना पेपर कराया, बड़िया वकोण, अपना ग्ला हो खेएग और कोई दिक्कत नहीं, मैं अजलती है, तो मैडिकल सेम होता है, मैडिकल सेम होता है, और मेडिकल इसल्गा होता हमारे हम कुछ 129 बच्चे का हुआ था, 64 बच्चे ग्राउंद थे, UP से, उतराल लखनओ से, 164 बच्चे ग्राउ और यूपी मिलाके लग गए थे कुछ नभबे बच्चे बच्चे थे मुश्टी बच्चे फिजिकल में फेल हो गए और वेकेंसी कमी आती एक्जाम में कम पास करते हैं बच्चे इसमें जैसे एक यार उसे मानों आप 6,000 बच्चे पेपर लिखते हैं तो रिटन क्वालिफा तो आप महां फिट हो जाओ गया ऐसा कुछ निये कि दलाल के चकर में यह बोल देवाई इसको री मेडिकल मिल जाता है ना उसकी आधा परान खतम हो जाता है अब तो गया भाई ऐसे भी फिट होता है जो फिट होने बला रहा है दलाल करते हैं कुछ नहीं इसमें आपके इस वीडियो को जितने वी देखना करें तो कमेंट करें या पूछ लाएं इंस्टा पे और इस वीडियो को देखने के लिए तमाम दर्सकों का बहुत-बहुत अवार आप लोग वर्दी जुनून है तो इन भाई से मोटिवेशन हो कि कैस नहीं ने तयारी किये थे रेटन क मैं एक दो तीन महीने पहले एक्जाम से अच्छा खीच के चलो पहली छे-साथ आठ गंटे आठ गंटे की पढ़ा है अभी निकाल लो आठ गंटे की पढ़ा ही जैसे कि दो तीन गंटे ले लिए बाकि अपना नोट्स रिवीजन किया तो मैं चीज है रिवीजन आप कहां स करने बाई से अच्छर वी परने कोई फ़रक नहीं परने बाए मोग कटेज समय को आपको एडिया ही नहीं आहिगा खिर मैं कितना जल्दी कोछें पा रहा हैं पाई है शी मोक्राम है शना वर जरोरी ए है कितने विखते कशन तोम छी मालना school education सब्सक्राइब your